हेई गाइज वलकम तो इन्फोटेक प्लस और वलकम अगें तो अन्योटेक वीडियो फ्रेंस बहुत सारे फ्रेंस एन सस्क्राइबर ने उससे पूचा है रेड्मी नोट 3 में वो डार्क मोड कैसे यूज कर सकते हैं क्योंकि कोई भी ऐसा ऑफिशल अपडेट नहीं आया है जिसमें आप रेड्मी नोट 3 में डार्क मोड को एनेवल कर सकें और उसको यूज कर सकें तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ रेक्वेस्टेड वीडियो है यह आपकी सब रेक्वेस्ट के ऊपर मैं बना रहा हूँ इसको और इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने रेड्मी नोट 3 डेवाइस में डार्क मोड को एनेवल कर सकते हैं और कैसे उसको अपने सारे फीचर्स में यूज़ कर सकते हैं सारे आइकन्स में डार्क मोड को कैसे आप यूज़ कर सकते हैं अपने Redmi Note 3 डेवाइस में गाईज अगर आप यह जानना चाहते हैं फिर यह वीडियो स्किप नहीं करना पूरा देखना है और उसके साथ ही अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को तुरंट सस्क्राइब कीजिए और उसके बाद बैल ऐकन को भी नोडिफाई ज़रूर कर लें क्योंकि मैं यहाँ पर आपको Redmi से रिलेटेट बहुत सारे और टेक्निकल न्यूस से रिलेटेड और बहुत सारे वीडियो में आपको देता रहता हूँ तो चलिए गैस देखते हैं यह कैसे होगा इसके लिए हमें क्या करना हो तो फाइनली अगर आप अपने डिवाइस Redmi Note 3 में डार्क मोड को एनेवल करना चाते तो यहाँ पर ऐसा कोई ऑफिशल अपडेट नहीं है जिससे आप अपने Redmi Note 3 में किसी भी तरीके से डार्क मोड को यूज कर सकें लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही एक सिंपल वी बताने वाला हो जिससे आप अपने फोन में डार्क मोड यूज कर सकते हैं वो भी ऑफिशल कोई मतलब ऐसी एक्टिव वीडी नहीं है जिससे आपके फोन में कोई प्राबलम हो या फोन पर कोई भ करना है आपको उसके लिए एक थीम डाउनलोड करना है बहुत ही इंटरस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग थीम है रिड्मी नोट 3 डिवाइस के लिए जो मैं आपको इस यूडियो में बताने वाला हूँ जिससे आपके फोन का पूरा लुक ही चेंज दो जाएगा बहुत आपको जाना है, एमाई के थीम स्टोर में कहीं से भी डाउनलोग नहीं करना है और उसके बाद आपको वो थीम याँ पर मिल जागी, फाइनली मैंने इसको डाउनलोड कर रख्या, लेकिन मैं उसका नाम बग lire आपको रहे हैं अपको डाउनलूड करना है, इसका नाम एक्स यह काफी official काफी amazing थी मैं dark mode यूज़ करने के लिए आपके redmi node 3 device में तो finally चलिए इसको करते है apply और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके का मेरी device का interface हो जाता हूँ और कैसे मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ dark mode में तो finally यह हो चुकिए apply और आप देख सकते हैं इससे पहले मैं iPhone X की theme यूज़ कर रहा था काफी interesting है काफी अच्छी है लेकिन यह उससे भी जाता better अगर आप trade भी node 3 में देख सकते हैं यह आइकन running icon लेंगे आपको देख सकते हैं WhatsApp एक room gallery और settings वोगर यह आपको running में change हो जाएंगे तो काफी अच्छा है देखने में काफी attractive लग रही और अगर हम dark mode की बात करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर dark mode आ गया है सारी icon भी change हो गया है और यहाँ पर dark mode enable हो गया है काफी चीज़ यहाँ पर ऐसी है जिससे आप यूज कर सकते हैं dark mode के लिए और इसका अगर हम डाइलर की बात करते हैं तो काफी interesting और यह भी dark mode में ही enable हो गया है देख सकते हैं यह भी आप dark mode में हो गया है और इसके जो numbers वगया है वह भी काफी interesting देखने में लग रहे हैं इस तरीके से आप और बहुत सारी चीज़े हैं जैसे के messaging की बात करते हैं तो यहाँ पर messaging भी आपको dark mode में देखने को मिल जाईगी देख सकते हैं यह काफी अच्छा option है इससे आप अपने फूरे फोन में dark mode यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही easiest वे में इसको अपलाई कर सकते हैं गाइस वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक जरूर कीजिए और इसका अपने फ्रेंस में शेयर जरूर करते हैं और उसके बाद अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को तुरंट सस्क्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए उसके साथ ही आपको यहाँ पर हमारे चैनल की जितनी भी अप्डेट्स है जितने भी वीडियो जो आने वाले अपकमिंग टेक्स और रिलेटेड और काफी इंट्रेस्टिंग वीड क्या है